जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Success World MCQ चैनल पर। तो जैसे कि हम general awareness के 200 से भी अधिक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों को कराने वाले हैं और ये सभी प्रश्न आपके आने वाले हर एक एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये आपका पार्ट टू है, पार्ट वन हो चुका है। अगर आपने पार्ट वन वाली वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन का सबसे पहला प्रश्न और इंपॉर्टेंट है, हुमायूं नामा खाली स्थान द्वारा लिखा गया था। हुमायूं के द्वारा, अकबर के द्वारा, अबुल फजल के द्वारा या डी गुलबदन बेगम के द्वारा। और आपको प्रत्येक प्रश्न के लिए आंसर करने के लिए मैक्सिमम फाइव सेकंड का टाइम दिया जाता है, तो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में आंसर करते जाना है। तो चलिए एक का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन डी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। हुमायूं नामा जो है ये गुलबदन बेगम के द्वारा लिखा गया है। यहाँ से दो से तीन प्रश्न बनते हैं, उनको भी बता देते हैं। एक आपसे पूछा था अकबरनामा, तो याद रखना है अकबरनामा अबुल फजल के द्वारा लिखा गया है और आईने अकबरी भी अबुल फजल के द्वारा लिखा गया है। दो पुस्तक है, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से अंतिम मुगल बादशाह कौन था? फटाफट से आंसर करते जाएंगे और ये सारे प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सारे प्रश्न सिलेक्टेड लिए गए हैं। तो दूसरे का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन सी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो बहादुर शाह द्वितीय याद रखना है, इन्हीं को बहादुर शाह जफर भी बोलते हैं, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न है, कृष्णदेव राय खाली स्थान के समकालीन थे। चलिए आंसर करेंगे, कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? फटाफट से आंसर करते जाएंगे, प्रत्येक स्टूडेंट का आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, बाबर के समकालीन थे, याद रखना है। और शेरशाह सूरी को याद रखना है, इनसे एक प्रश्न पूछा जाता है अक्सर एग्जाम में कि पूछा जाता है कि किसके समय में प्रशासनिक सुधार बहुत हुए थे, तो याद रखना है शेरशाह सूरी के शासनकाल में प्रशासनिक सुधार बहुत हुए थे, याद रखना है। और हुमायूं को याद रखना है, हुमायूं के समय दो युद्ध लड़े गए थे, एक चौसा का युद्ध यहाँ पे लिख देते हैं, एक युद्ध चौसा का युद्ध है जो कि पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में लड़ा गया था और दूसरा बिलग्राम का युद्ध पूछा जाता है जो कि पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में हुआ था और दोनों ही युद्ध में हुमायूं की हार हो गई थी, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न है, अकबर द्वारा निर्मित पूजा हॉल का नाम क्या था? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए, चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेंगे ताकि आने वाले समय में एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो अकबर द्वारा निर्मित पूजा हॉल का नाम क्या था? तो इबादत खाना याद रखना है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इबादत खाना का निर्माण कब हुआ था? तो देखिए शुरू हुआ था पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में और बन के तैयार हुआ था पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में। दोनों को याद रखना है, पंद्रह सौ पचहत्तर में शुरुआत हुई और पंद्रह सौ अठहत्तर में बन गया था, याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, मुगल चित्रकला खाली स्थान के तहत अपने चरम पर पहुंच गई। फटाफट से आंसर करेंगे। यहाँ से तीन से चार प्रश्न बनते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है। चलिए आंसर करेंगे। ये प्रश्न बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो मुगल चित्रकला किसके तहत अपने चरम पर पहुंच गई थी? राइट आंसर है सी, जहांगीर, याद रखना है। जहांगीर के समय सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। शाहजहां को याद रखना है, स्थापत्य कला का स्वर्णकाल शाहजहां को कहा जाता है, याद रखना है। अकबर को याद रखना है, हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल, सभी को याद रखना है। शाहजहां हो जाएगा स्थापत्य कला का स्वर्णकाल और अकबर हो जाएगा हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल और औरंगजेब है ये संगीत का स्वर्णकाल, सभी को याद रखना इंपॉर्टेंट है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? फटाफट से आंसर करेंगे। भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? तो याद रखना इसका सही जवाब ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा 1916 ईस्वी में। याद रखना ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 1917 में क्या हुआ था? तो गांधी जी ने अपना पहला सत्याग्रह शुरू किया था चंपारण में 1917 ईस्वी में, याद रखना है। 1925 में क्या हुआ था? तो काकोरी ट्रेन एक्शन हुआ था, याद रखना है। 1915 ईस्वी में क्या हुआ था? तो गांधी जी अफ्रीका से भारत आए थे, याद रखना है। नेक्स्ट है, बैंक प्रदान करती है, क्या प्रदान करती है? सोच समझ का आंसर करना है। प्रत्येक स्टूडेंट का आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए। और अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक करेंगे। तो बैंक प्रदान क्या करती है? याद रखना है, वित्तीय सेवाएं प्रदान करती है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, किस युद्ध में भारत में मुगल शासन की नींव रखी? फटाफट से आंसर करेंगे। और फ्रेंड्स आप सारे सेशन का PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। PDF आपको कहां पर मिलेगा, कैसे डाउनलोड करना है, आपको सेशन में बता दिया जाएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, पानीपत की पहली लड़ाई जो कि 1526 ईस्वी में लड़ा गया था, याद रखना है। हल्दी घाटी की लड़ाई पूछा जाता है तो याद रखना है 1576 ईस्वी में हल्दी घाटी की लड़ाई, याद रखना है। और प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध लड़ा गया था। तालीकोटा की लड़ाई कब हुआ था? तो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। अगर आप नोट डाउन करना चाहते हैं तो सभी प्रश्न को लिख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं, इसका राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में कुल कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट से सेशन को लाइक करेंगे। तो भारत में कुल कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 28 और 8, यानी कि 28 राज्य है और 8 केंद्र शासित प्रदेश है। नेक्स्ट है, महान ऐतिहासिक कृति आईने अकबरी किसने लिखी? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। महान ऐतिहासिक कृति आईने ए अकबरी किसने लिखी? सोच समझ का आंसर करना है। इसका सही जवाब अगर आपने ऑप्शन ए को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अबुल फजल, याद रखना है, ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, दिल्ली का सुल्तान की मृत्यु हो गई थी, वह कौन था? देखिए यहाँ पे प्रश्न थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, जब PDF मिलेगा तो सुधार कर दिया जाएगा। तो प्रश्न क्या बनेगा कि दिल्ली का वह सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु पोलो समय, पोलो खेलते समय हो गई थी? आपको बताना है, फटाफट से आंसर करेंगे। दिल्ली का वह सुल्तान जिसकी मृत्यु पोलो खेलते समय हो गई थी वह कौन था? तो याद रखना है कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कब? तो 1210 ईस्वी में, याद रखना है, पोलो यानी कि चौगान खेलते समय, याद रखना है। नेक्स्ट है, आगरा शहर के संस्थापक कौन थे? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। और फ्रेंड्स आपको प्रश्न के लेवल को देखकर पता चल गया होगा कि सारे प्रश्न मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट लेकर आया हूं। तो आगरा शहर के संस्थापक कौन थे? सिकंदर लोदी, याद रखना है, डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगरा शहर की स्थापना कब हुई? तो 1504 ईस्वी में, याद रखना है, 1504 ईस्वी में। और 1506 में क्या हुआ था? तो याद रखना है 1506 में आगरा को राजधानी बनाया था, याद रखना है। नेक्स्ट है, पानीपत का दूसरा युद्ध खाली स्थान के बीच लड़ा गया था। यह प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो याद रखना है पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ था? तो 1556 ईस्वी में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था। और किसके बीच हुआ था? तो अकबर और हेमू, याद रखना है, जिसमें हार हेमू की हुई थी, याद रखना है। और बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच युद्ध कब हुआ था? तो 1526 ईस्वी में पानीपत का पहला युद्ध, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक कब स्थापित हुआ? फटाफट से आंसर करते जाएंगे।
चलिए सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक करेंगे, सेशन को शेयर करेंगे। तो भारतीय रिजर्व बैंक कब स्थापित हुआ? तो 1 अप्रैल 1935 को याद रखना है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था? तो आर, इसका आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था, याद रखना है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई में है, याद रखना है। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, स्थापना 1 अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस, हेडक्वार्टर मुंबई, सभी को याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, सत्रहवीं शताब्दी में भारत में गुरिल्ला युद्ध की अवधारणा को किसने लागू किया? फटाफट से आंसर करेंगे। सत्रहवीं शताब्दी में भारत में गुरिल्ला युद्ध की अवधारणा को किसने लागू किया? सही जवाब है शिवाजी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, गुरु नानक की जीवनी लिखने वाले सिख गुरु कौन थे? फटाफट से आंसर करेंगे। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। गुरु नानक की जीवनी लिखने वाले सिख गुरु कौन थे? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, गुरु अर्जुन देव, याद रखना है। डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और गुरु अर्जुन देव ये सिखों के पांचवें गुरु थे और इनकी हत्या जहांगीर ने करवा दी थी, याद रखना है। नेक्स्ट है, खुद को सिकंदर ए सानी बताने वाला सुल्तान कौन था? चलिए आंसर करेंगे। चलिए तो याद रखना है, खुद को सिकंदर ए सानी बताने वाला सुल्तान कौन था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अलाउद्दीन खिलजी, याद रखना है। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, रजिया सुल्तान दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाली पहली महिला सुल्तान थी, वह किसकी बेटी थी? चलिए आंसर करेंगे। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसलिए सेशन में अंत तक बने रहना है। रजिया सुल्तान दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाली पहली महिला सुल्तान थी, किसकी बेटी थी? तो इल्तुतमिश, याद रखना है। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, इल्तुतमिश। इल्तुतमिश की मृत्यु कब हुई? तो 1236 ईस्वी में, याद रखना है, 1236 ईस्वी में। और इन्होंने इक्ता प्रथा शुरुआत की थी इल्तुतमिश ने, याद रखना है। नेक्स्ट है, भारतीय महिला बैंक का स्थापना कब हुआ? फटाफट से आंसर करेंगे, भारतीय महिला बैंक की स्थापना कब हुई? चलिए तो इसका राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा ए के साथ 19 नवंबर 2013, याद रखना है। ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? चलिए आंसर करेंगे, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी फारसी, याद रखना है। दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा फारसी, याद रखना है। और एक पूछा जाता है, यहाँ से एक प्रश्न याद आया, बता देते हैं, नवरोज का त्यौहार किसने शुरू किया? तो पूछा जाता है एग्जाम में, तो याद रखना है नवरोज का जो त्यौहार है बलबन के द्वारा शुरू किया गया था, याद रखना है बलबन के द्वारा। चलिए शिक्षक आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज रासो किसके द्वारा लिखा गया था? चलिए आंसर करेंगे, पृथ्वीराज रासो किसके द्वारा लिखा गया था? चलिए तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल इक्कीस का सी के साथ चला जाएगा, चंद्रवर दाई के द्वारा। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर पूछे कि हर्षचरित किसके द्वारा लिखा गया है, तो याद रखना है हर्षचरित बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है। जय जयदेव के द्वारा क्या लिखा गया है? तो गीत गोविंद, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे पहला बैंक कौन सा है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे।
मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सिलेक्टेड प्रश्न है, भारत का सबसे पहला बैंक कौन सा है? तो याद रखना है बैंक ऑफ हिंदुस्तान, ये भारत का सबसे पहला बैंक है। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कब आया था? तो 1770 ईस्वी में, याद रखना है। और इसका कोलकाता में स्थापित हुआ था, याद रखना है, इसकी स्थापना कोलकाता में हुई थी। आरबीआई कब आया था? तो 1935 में, याद रखना है, आरबीआई 1935 में। भारतीय स्टेट बैंक कब आया था? तो 1955 ईस्वी में, याद रखना है। और भारतीय स्टेट बैंक का पहले नाम क्या था? तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मुस्लिम शासक चांद बीबी किस राज्य की थी? बहुत ही प्रसिद्ध प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यह प्रश्न कई बार एग्जाम में देखा गया है। प्रसिद्ध मुस्लिम शासक चांद बीबी किस राज्य की थी? तो याद रखना अहमदनगर, सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अहमदनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के प्रारंभिक दिनों में उसका शासक कौन था? फटाफट से आंसर करेंगे। शासक का यहाँ से मतलब होता है क्या? संरक्षक, याद रखना है। अकबर के प्रारंभिक दिनों में उसका संरक्षक कौन था? तो बैरम खां, याद रखना है। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा बैरम खां। बैरम खां की मृत्यु कब हुई? आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि बैरम खां की मृत्यु कब हुई। देखते हैं कितने बच्चे आंसर कर पाते हैं। नेक्स्ट है, भारत में केंद्रीय बैंक व्यवसाय कार्य किस बैंक द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? चलिए आंसर करेंगे। भारत में केंद्रीय बैंक व्यवसाय कार्य किस बैंक द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए भारतीय रिजर्व बैंक, याद रखना है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई है, याद रखना है। नेक्स्ट है, कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या है? फटाफट से आंसर करेंगे। प्रत्येक स्टूडेंट का आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए। चलिए, तो कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या है? रीढ़ है, याद रखना है। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में चमड़े की टोकन किसने शुरू की? चलिए आंसर करेंगे। भारत में चमड़े की टोकन किसने शुरू की? सही जवाब है बाबर ने, याद रखना है। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत का शासन कब समाप्त हुआ? चलिए आंसर करेंगे। दिल्ली सल्तनत का शासन कब समाप्त हुआ? तो शुरू कब हुआ था? तो शुरू हुआ था 1206 ईस्वी में, याद रखना है। शुरू हुआ था 1206 ईस्वी में और समाप्त कब हुआ था? तो याद रखना है 1526, याद रखना है 1526 में समाप्त हुआ था। और प्रथम वंश कौन था? तो गुलाम वंश, याद रखना है। दिल्ली सल्तनत का प्रथम वंश कौन था पूछा जाता है, तो गुलाम वंश था। और अंतिम कौन था? तो लोधी वंश। दोनों को याद रखना है, प्रथम और अंतिम। समाप्त कब हुआ था? तो 1526 में, याद रखना है। 20 प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, उस भारतीय राजा का नाम बताइए जिसने कालीकट में उतरने पर पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा का गर्मजोशी से स्वागत किया गया। फटाफट से आंसर करेंगे। और यह भी याद रखना है कि वास्को डी गामा जो पुर्तगाली यात्री है ये भारत कब आया था? तो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। और स्वागत किसने किया था? तो जमोरिन ने, याद रखना है, जमोरिन ने। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? फटाफट से आंसर करेंगे। चलिए, भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो याद रखना है वुलर झील है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ये कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर में, याद रखना है। चिल्का लेक कहाँ है? चिल्का झील, तो याद रखना है उड़ीसा में है। लोकटक कहाँ है? तो मणिपुर में है। बेमनाथ झील कहाँ है? तो याद रखना है केरल में। सभी को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और इसी लोकटक झील में याद रखना है भारत का एक, भारत का नहीं विश्व का एक तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है जो कि कीबुल लमजाओ, याद रखना है।
यहाँ पे लिख देते हैं कीबुल लमजाओ पार्क। याद रखना अगर आपसे पूछे कि कीबुल लमजाओ नेशनल पार्क किस झील पर है तो लोकटक झील जो कि मणिपुर में है, याद रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अकबर का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? चलिए आंसर करेंगे। अकबर का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो याद रखना है सिकंदरा, ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए शिक्षक आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी, जेनेवा, हेग या फिर डी पेरिस। तो ध्यान दीजिएगा वाशिंगटन डीसी ये विश्व बैंक का मुख्यालय है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, याद रखना है। एक पूछा जाता है डब्ल्यूटीओ, याद रखना है डब्ल्यूटीओ और डब्ल्यूएचओ इसका मुख्यालय कहाँ है? तो जेनेवा में है, याद रखना है। हेग किसका है? तो याद रखना है आईसीजे यानी कि इंटरनेशनल चीफ ऑफ जस्टिस, इसका मुख्यालय हेग में है। और पेरिस किसका है? तो यूनेस्को का, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय रिजर्व बैंक निम्नलिखित में से किस दर का निर्धारण नहीं करता है? यानी कि आरबीआई निम्नलिखित में से किस दर का निर्धारण नहीं करता है आपको बताना है। तो याद रखना आयकर दर का निर्धारण नहीं करता है, सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी अली अहमद का भारत का लेखा जोखा है? फटाफट से आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक करेंगे, सेशन को शेयर करेंगे। तो चौंतीस का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ? ए के साथ चचनामा, याद रखना है। क्या जाएगा? चचनामा हो जाएगा। यहाँ पे चर्चनामा लिखा गया है और याद रखना है चचनामा में कश्मीर का इतिहास है, याद रखना है। नेक्स्ट है श्वेत रक्त कोशिकाओं को खाली स्थान के रूप में भी जाना जाता है। या आंसर करेंगे फटाफट से, श्वेत रक्त कणिका यानी कि डब्ल्यूबीसी को और किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखना है ल्यूकोसाइट, सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ल्यूकोसाइट याद रखना है। चलिए शिक्षक आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल की प्रणाली सबसे पहले खाली स्थान द्वारा शुरू की गई थी। फटाफट से आंसर करेंगे किसके द्वारा शुरू की गई थी? चलिए तो इसका सही जवाब जो ये बच्चे बी को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स ऑफ 1909 यानी कि मिंटो मॉर्ले सुधार याद रखना है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था का प्रकाशन है? चलिए आंसर करेंगे, फटाफट से आंसर करेंगे। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था का प्रकाशन है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, क्या जाएगा? विश्व बैंक, याद रखना है, सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी है, याद रखना है। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो जिनेवा है, याद रखना है। नेक्स्ट है भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुआ था? फटाफट से आंसर करेंगे। चलिए तो भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब? तो 1 जुलाई 1955 को याद रखना है, डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और एसबीआई का पुराना नाम क्या था? यानी कि भारतीय स्टेट बैंक का अगर आपसे पूछे कि पुराना नाम क्या था तो याद रखना है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना 1921 में हुई थी, लेकिन अब एसबीआई बन गया है, याद रखना है। नेक्स्ट है भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे।
तो याद रखना है भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य पूछ रहा है तो सिक्किम हो जाएगा। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर पूछे कि सबसे कम क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है तो गोवा हो जाएगा। सबसे अधिक क्षेत्रफल में कौन है तो याद रखना है राजस्थान जो है ये सबसे अधिक क्षेत्रफल में है बड़ा राज्य, और जनसंख्या में सबसे बड़ा यूपी है। याद रखना है, फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं, सबसे छोटा पूछे कि जनसंख्या में सिक्किम हो जाएगा, क्षेत्रफल में सबसे छोटा गोवा हो जाएगा, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राजस्थान हो जाएगा और जनसंख्या में सबसे बड़ा यूपी हो जाएगा। सभी पॉइंट्स को याद रखना इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है भारत के लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? चलिए आंसर करेंगे, सारे प्रश्न सिलेक्टेड है। एक बार सेशन को लाइक करेंगे, सेशन को शेयर करेंगे सभी लोग। तो भारत के लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष जीवी मावलंकर हो जाएगा। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है करो या मरो किसके द्वारा प्रसिद्ध नारा दिया गया है? चलिए आंसर करेंगे, यहाँ पे टाइपिंग एरर है, करो या मरो होगा। तो करो या मरो दिया गया प्रसिद्ध नारा किसका है? तो महात्मा गांधी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए बात करते हैं कि आप इसका PDF कहां पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो PDF के लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाइए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जैसे ही PDF अपलोड होगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? फटाफट से आंसर करते जाएंगे, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे एक भी क्लास का नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम सिद्धार्थ था, बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स सबसे पहले खाली स्थान की रियासत पर लागू किया गया था। ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआई प्रश्न है। चलिए आंसर करेंगे। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसके शासनकाल में आया था? तो याद रखना लॉर्ड डलहौजी 1848, याद रखना इस डेट को, और इसका राइट आंसर सतारा हो जाएगा, ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? चलिए आंसर करेंगे। तो याद रखना है निजामुद्दीन औलिया ने कहा था दिल्ली अभी दूर है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है नमक सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था? फटाफट से आंसर करते जाएंगे, सोच समझ का आंसर करना है। तो नमक सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन क्या आ जाएगा, बी के साथ चला जाएगा, 1930 में हुआ था। नेक्स्ट है कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? फटाफट से आंसर करेंगे। कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष याद रखना है, कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष याद रखना है, और कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष याद रखना है। तो तीन प्रश्न इंपॉर्टेंट है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, श्रीमती एनी बेसेंट, ये कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। अगर आपसे पूछे कि कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी तो इसका राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा, श्रीमती सरोजनी नायडू। अगर आपसे पूछे कि कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था तो बदरुद्दीन तैयब याद रखना है। फिलहाल राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोसांग एक उत्सव है जो मनाया जाता है, और याद रखना है कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष जो थी एनी बेसेंट, ये कहाँ कौन सा अधिवेशन बना था? तो 1917 याद रखना है, 1917 के कोलकाता अधिवेशन में अध्यक्षता की थी, याद रखना है। तो लोसांग एक उत्सव है जो मनाया जाता है कहाँ? सिक्किम में, याद रखना है, ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सिक्किम में मनाया जाता है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? चलिए आंसर करेंगे।
तो याद रखना अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रत्येक वर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन ए बी बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 8 मार्च को। 28 फरवरी को क्या होता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। 22 अप्रैल को क्या होता है? पृथ्वी दिवस। 1 मई को क्या होता है? मजदूर दिवस, याद रखना है। नेक्स्ट है, यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किससे है? चलिए आंसर करेंगे। और जिसने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से सेशन को लाइक करेंगे, सेशन को अपने सभी मित्रों के साथ शेयर करेंगे। तो यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किससे है? याद रखना ये भरतनाट्यम से है। ऑप्शन बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि कथक, ओडिसी और कथकली ये किस किस राज्य से संबंधित है। देखते हैं कितने बच्चे इसका सही आंसर करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज के सेशन का आखिरी प्रश्न है, डोंगरी भाषा मुख्य रूप से किस स्थान पर बोली जाती है? फटाफट से आंसर करेंगे। ये देखिए यहाँ पे मुख्य रूप से पूछा जा रहा है, तो डोंगरी भाषा मुख्य रूप से जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। ऑप्शन बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आज के सेशन में टोटल 50 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को रखा गया था और general awareness के टोटल 100 प्रश्न हो चुके हैं और आपको 2 से 3 वीडियो मिलेंगे। तो जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि वीडियो आपसे मिस ना हो।